Hello friends, welcome to our channel. और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे DElEd 2nd Semester यानी कि द्वितीय सेमेस्टर, और आज से आपका पेपर स्टार्ट हो गया है। और फर्स्ट पेपर आपका हुआ है वर्तमान भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा। तो फ्रेंड्स, हम बिल्कुल सटीक आंसर जानेंगे और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि आपने कैसे आंसर लिखा है ताकि आपका एक भी नंबर ना कटे। और जैसे कि आप सभी को बहुत बारी वीडियोज़ भी प्रोवाइड भी किया गया होगा, अगर आप update with kajal चैनल से जुड़े होंगे तो ठीक है, और सब कुछ आप सभी को सारी वीडियोज़ भी प्रोवाइड की गई है। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे नए आ गए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए ही बेनिफिट होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आपकी पेपर लेवल की सबसे पहले बात की जाती है यहाँ, तो आपका पेपर बहुत ही अच्छा आया है, मतलब कह सकते हैं बहुत ही अच्छा आया है। और एक दो क्वेश्चन जो भी आपके बाहर से आए हैं, क्योंकि पहले ही परीक्षा निर्माण प्राधिकारी द्वारा, सचिव द्वारा ये कह दिया गया है कि हम तो देंगे, ठीक है, कुछ क्वेश्चंस, क्योंकि आपने दसवीं बारहवीं तक पढ़ा है उसके लेवल तक तो देंगे ही, उनका ये कहना है, है ना। तो एक दो क्वेश्चन आपको आउट ऑफ सिलेबस देखने को मिलेंगे ही। तो चलिए आप अपने आंसर की पेपर ले लीजिए अभी और देखते रहिए कि आपका कितना करेक्ट है, ठीक है, और कहाँ आपने गलती की है। चलिए, ये आपका पचास नंबर का पेपर है जिसमें पच्चीस नंबर लाना आप सभी के लिए अनिवार्य है और ईजिली आप सभी इसमें पास होंगे, बिल्कुल भी बेफिक्र रहें। और यही फर्स्ट प्रश्न है आप सभी के स्क्रीन पर, और देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न आया है, शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? और फ्रेंड्स, ये आपके लगभग चारों सेमेस्टर में ये जो क्वेश्चंस हैं, ठीक है, वो देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इसका नाम ही है वर्तमान भारतीय, यानी कि जो भी करंट मतलब इंडियंस हैं, ठीक है, और जो भी उनके सोसाइटी हैं, एलिमेंट्री है ना, उनके एजुकेशन से रिलेटेड ही इसमें बात की जाएगी। तो सिंपल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जॉन डेवी, ऑप्शन नंबर अ जो है आपका यहाँ राइट है, एक राइट है। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था, शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? फ्रेंड्स, शिक्षा अगर हम ग्रहण कर रहे हैं या फिर हम भविष्य में आप सभी जल्द ही टीचर बनेंगे तो उसका उद्देश्य क्या रहेगा? तो यही रहेगा कि अगर हम किसी को पढ़ा रहे हैं, अगर कोई हमसे पढ़ रहा है तो उसका सर्वांगीण विकास हो, वो चाहे सामाजिक हो, ठीक है, धार्मिक हो, राजनीतिक है, यानी कि घर से भी उनको शिक्षा मिलती है और साथ ही साथ अगर वो संस्थान जाते हैं, ठीक है, औपचारिक शिक्षा लेने, तो वहाँ भी जो है उनको ये कहा जाता है, बताया जाता है। नेक्स्ट है, प्रश्न नंबर तीन, प्रश्नोत्तर विधि के जनक कौन है? देखिए प्रश्नोत्तर से रिलेटेड भी आप सभी का प्रश्न पूछा गया और नेक्स्ट नेक्स्ट जो सेमेस्टर होगा थर्ड सेमेस्टर, उसमें भी आपको प्रश्नोत्तर का जो चैप्टर है वो देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल आप कहेंगे प्रश्नोत्तर विधि के जनक किसे माना जाता है, तो सुकरात को। ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ राइट हो जाएगा। प्रश्न नंबर फोर है, शिक्षण को रोचक एवं प्रभावशाली बना देती है क्या? तो शिक्षण में प्रयुक्त युक्तियाँ, ठीक है, इसमें किसी को कोई भी संदेह नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है, बुनियादी शिक्षा किस दार्शनिक से संबंधित है? बुनियादी शिक्षा किस दार्शनिक से संबंधित है? तो बिल्कुल यहाँ राइट आंसर लगाया गया है महात्मा गांधी। नेक्स्ट है, विश्व दल जो जल दिवस है वो कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स विश्व जल दिवस जो है, और ये कहीं ना कहीं आप अगर करेंट अफेयर्स या फिर मतलब ये तो बेसिकली है, ये चीज़ें आप सभी को याद रहनी चाहिए। अब बहुत सारे कैंडिडेट अगर यहाँ बोलेंगे कि ये तो हमने पढ़ा ही नहीं, तो फ्रेंड्स ये बेसिक से प्रश्न जो कि आपके तार्किक को कहीं ना कहीं पहचानने के लिए ऐसे प्रश्न दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि बाईस मार्च। नेक्स्ट प्रश्न है बहुविकल्पीय का और प्रश्न नंबर सेवन है, पाठशाला को एक बाग और शिशु को पौधा व शिक्षक को माली किसने कहा है? तो किसने कहा है? तो फ्रेंड्स फ्रोबल ने कहा है। ऑप्शन नंबर इसका फोर राइट आंसर हो जाएगा। स्टेटमेंट पूछा ही जाता है, ठीक है। प्रश्न नंबर एट है, दिवा स्वप्न नामक पुस्तक के रचनाकार कौन है? तो फ्रेंड्स दिवा स्वप्न बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक है और इसके जो रचनाकार हैं वो है गिजू भाई बदेका, ठीक है। चलिए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न नंबर नाइन, घर पर दी जाने वाली शिक्षा क्या कहलाती है? फ्रेंड्स घर पे जो दी जाने वाली शिक्षा होती है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम अनौपचारिक शिक्षा कहते हैं। अनौपचारिक शिक्षा में आपका जैसे मान लीजिए आपका आ गया, मान लीजिए हम टीवी देख रहे हैं तो कोई उसमें इंफॉर्मेशन हमको मिल गया, कोई बुक रखा है तो हमने पढ़ लिया, हमें जानकारी मिल गई, है ना। संचार से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन मिलती है तो ये सब किस में होता है? तो अनौपचारिक शिक्षा। और औपचारिक अगर बात की जाए तो औपचारिक शिक्षा हम उसे कहते हैं जो कि टाइमिंग फिक्स हो नियमित रूप से, है ना। सिंपल आप कह सकते हो औपचारिक शिक्षा यानी कि नियमित रूप से। आप देख रहे होंगे हम अगर पढ़ने जाते हैं तो नौ बजे हमें क्लास में पहुंच जाना है तो पहुंच जाना है और डेली पहुंचना है। शिक्षक द्वारा यही काम हो रहता है कि जो भी बालक आए हैं हम उन्हें शिक्षा दें और हमारा ये है कि हम पढ़ने गए हैं तो पढ़े, मतलब नियमित हमारा यही रहता है, उसे हम औपचारिक शिक्षा में रखते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका वन राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न नंबर दस है, प्रत्येक वस्तु को प्राकृतिक है, मतलब प्रत्येक वस्तु जो प्राकृतिक है अच्छी है परंतु मनुष्य के हाथों में खराब हो जाती है, यह स्टेटमेंट किसका है? प्रश्न नंबर टेन। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्लेटो ने यह कहा था कि प्रत्येक वस्तु जो है वो प्राकृतिक है और अच्छी है, परंतु मनुष्य के हाथों में जाते ही वो खराब हो जाती है। प्रश्न नंबर ग्यारह है, प्रोजेक्ट पद्धति किस दर्शन की प्रमुख विधि को मानी जाती है? तो फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए जो हमारा प्रयोजनवाद है उसको ही हम प्रोजेक्ट पद्धति की जो दर्शन है उसकी प्रमुख जो विधियाँ है वो मानी जाती है प्रयोजनवाद, ठीक है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर बारह, मूल प्रवृत्ति सिद्धांत किस दर्शन पर आधारित है? तो मूल प्रवृत्ति सिद्धांत पूछा गया है। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर बारह का आपका सिंपल पता होना चाहिए क्योंकि मूल प्रवृत्ति पूछा गया है, साधारण है ना, तो आप सिंपल कहेंगे प्रकृतिवाद। ऑप्शन नंबर वन यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर तेरह है, मूल्य हमारे व्यवहार को क्या करते हैं? तो फ्रेंड्स मूल्य यानी कि वैल्यू, ठीक है, तो मूल्य हमारे व्यवहार को क्या करते हैं? तो दर्शित करते हैं, प्रेरित करते हैं। अभी देखिए एक और क्वेश्चन आपको इससे रिलेटेड देखने को मिल जाएगा तो बहुत अच्छे से आप समझ जाएंगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका चार राइट आंसर है, यानी कि all of the above. Next है, मकतब शब्द किस स्तर की शिक्षा से संबंधित है? तो फ्रेंड्स ये एक आपका उर्दू फारसी वर्ड है और जिसका पूछा गया है आपका यहाँ हिंदी दे दिया गया है और पूछा गया है कि वो किस स्तर की शिक्षा यानी कि प्राथमिक स्तर, माध्यमिक, तो आप सिंपल कहेंगे प्राथमिक स्तर। ऑप्शन नंबर वन जो है आपका यहाँ राइट हो जाएगा। प्रश्न नंबर पंद्रह एंड लास्ट क्वेश्चन है बहुविकल्पीय का, आदर्शवाद श्रेष्ठ योगदान किस क्षेत्र में है? आदर्शवाद का श्रेष्ठ योगदान किस क्षेत्र में है? तो सिंपल हम कह सकते हैं फ्रेंड्स के उद्देश्यों से रिलेटेड है ना। ऑप्शन नंबर दो I think आपने राइट लगाया होगा, ठीक है। बाकी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करके बता सकते हैं। अब चलिए हम देख लेते हैं जो भी आपका एक एक नंबर के क्वेश्चन है जो कि शॉर्ट क्वेश्चन होंगे। और प्रश्न आप देख सकते हैं, प्रश्न नंबर सोलह पूछा गया था आपसे विषय, रूसो का जन्म कब कब आया है? तो फ्रेंड्स कब हुआ था? अट्ठाईस, अट्ठाईस जून, ठीक है, अट्ठाईस जून सत्रह सौ बारह ईस्वी में हुआ था I think, है ना। और कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? इटली में हुआ था, ठीक है, इटली में जो है हुआ था, इटली के जनेवा में। नेक्स्ट है, सत्यम शिवम सुंदरम किस दर्शन का आधार वाक्य है? तो फ्रेंड्स सत्यम शिवम सुंदरम आप सिंपल कह सकते हैं आदर्शवाद, ठीक है, आदर्शवाद। और क्योंकि डीएलएड में कभी भी डीएलएड की परीक्षा साफ साफ कहा गया है कि आपको सटीक आंसर देना है, अगर आप घुमा फिरा कर आंसर देते हैं तो फ्रेंड्स आपको कहीं ना कहीं लॉस होता है, यानी कि नंबर ही कटता है। तो कभी भी डीएलएड की परीक्षा में आपको क्या करना है, सटीक आंसर देना है, एक लाइन में ही आंसर देना है, ज़्यादा नहीं लिखना है। इसमें एक नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है।
क्योंकि फ्रेंड्स कहीं ना कहीं अगर आप सही तरीके से लिखते हैं तो कहीं ना कहीं आपको स्टेप मार्किंग, जो भी स्टेप मार्किंग है उसका बेनिफिट्स मिलता है, ठीक है। बाकी स्टेप मार्किंग क्या होता है आप चैनल के साथ बने रहें, आपको सब कुछ बताया जाएगा, डीएलएड की कॉपियाँ कैसे चेक होती हैं, सब कुछ, एवरीथिंग। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर अठारह, वैश्विक तापमान से आप क्या समझते हैं? संक्षिप्त यानी कि बहुत ही शॉर्टली समझाना है। शॉर्टली समझाने का मतलब ये है वैश्विक तापमान। देखिए फ्रेंड्स, वैश्विक तापमान यानी कि आप सिंपल कह सकते हैं ग्लोबल वार्मिंग। और वर्तमान में जो भी मानवीय गतिविधियां होती हैं, है ना, जो भी मानवीय बत-, जो भी मानवीय यानी कि जो, जो कुछ भी हम अभी रिसेंटली कर रहे हैं, है ना, उसके कारण जो भी उत्पन्न ग्रीन हाउस है ना, जो भी है, ठीक है, उससे उत्पन्न होती है, जो कि पृथ्वी को दीर्घकालीन तक क्या करती है, मतलब औसत के रूप में रखती है। तो आप सिंपल कह सकते हैं जो भी हमारे ग्लोबल वार्मिंग ग्रीन हाउस से रिलेटेड ही पूछा, मतलब जो भी हम करते हैं, जो भी एक्टिविटीज़ करते हैं उससे रिलेटेड जो भी आप कह सकते हैं, है ना, जो भी प्रक्रियाएं होती हैं, आपको सिंपली एक लाइन में लिखना था, बस लिख देते, बात खत्म हो जाती है। और इसमें बहुत कुछ आता है, जैसे आपका यूजिंग ट्रांसपोर्टेशन आ गया, प्रोड्यूसिंग फूड आ गया, है ना, पावरिंग बिल्डिंग्स आ गया, तो ये सब कुछ जो है आपको इसमें देखने को मिल जाता है, ठीक है। प्रश्न नंबर उन्नीस है, मूल्य का क्या अर्थ है। देखिए मूल्य से रिलेटेड आपके दो दो प्रश्न पूछा गया, और यहाँ देखिए, यहाँ आप मूल्य का अर्थ मत बताइएगा, बस यहाँ देखिए एक वैज्ञानिक द्वारा किसी भी वैज्ञानिक का नाम लिखकर उसका स्टेटमेंट लिख देना था। तो अगर हम यहाँ अर्बन, अर्बन एक वैज्ञानिक हैं, अगर इनका कहे तो इन्होंने कहा था कि जिससे मनुष्य की इच्छाओं की पूर्ति हो उसको हम मूल्य यानी कि वैल्यू कहते हैं, है ना। अब इसको सिंपली इसका अर्थ समझे, अ, समझेंगे तो जो भी वस्तुएं हैं उसकी उपयोगिता बताती है, उसकी कीमत, वैल्यू, है ना। तो यही बात कहा गया है। और अर्बन के अनुसार उनका ये कहना स्टेटमेंट है कि जिससे मनुष्य की इच्छाओं की पूर्ति होती है, ठीक है, उसे ही हम मूल्य कहते हैं। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर ट्वेंटी, पर्यावरण शब्द किन दो शब्दों से मिलकर बना है? तो आप सिंपल कहेंगे, स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं, परि प्लस आवरण, है ना। परि मतलब चारों ओर और आवरण मतलब ढका हुआ, चारों ओर से ढका हुआ जिसके अंदर हम हैं अभी, उसी को हम पर्यावरण कहते हैं, बस। उसके बाद से स्वामी विवेकानंद जी के बचपन का क्या नाम था? तो भैया आप कहेंगे कि स्वामी विवेकानंद जी का जो बचपन का नाम था वो था नरेंद्र नाथ दत्त, नरेंद्र नाथ दत्त। प्रश्न नंबर बाईस, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सिंपल कहेंगे विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है।
प्रश्न नंबर तेईस है, शिक्षा के सार्वभौमिक का अर्थ लिखिए। शिक्षा का सार्वभौमिक अर्थ, अब देखिए सार्वभौमिक का मतलब ये होता है कि सबको, यानी कि एक ऐसी शिक्षा, शिक्षा का किसी निश्चित स्तर तक सभी लोगों को अनिवार्य रूप से और निःशुल्क रूप से मिले, उसको ही हम सार्वभौमिक शिक्षा कहते हैं। ठीक है, बस इतना लिखना था, एक नंबर का प्रश्न था। बौद्ध शिक्षा क्या है? तो बौद्ध शिक्षा, तो फ्रेंड्स आप सबसे पहले लिख सकते थे बौद्धिक शिक्षा, यानी कि बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन है? महात्मा बुद्ध है। ठीक है, और इसमें क्या था? इसमें बस पुस्तकीय ज्ञान पर ही फोकस, फोकस नहीं किया जा रहा था, बल्कि इस शिक्षा के थ्रू जो भी स्वास्थ्य से रिलेटेड ज्ञान है, बौद्धिक, तार्किक, सब कुछ इसमें इंक्लूडेड था। यानी कि बौद्ध शिक्षा क्या था? एक सार्वभौमिक शिक्षा था। आप सिंपल ऐसे भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, प्रश्न नंबर चौबीस। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर आपका क्या है? शिक्षा के सामान्य उद्देश्य क्या है? अब देखिए भैया, इसमें न भी पढ़े होंगे आप तो बिल्कुल कॉमन सेंस है, आप इसका आंसर दे सकते हैं और एक नंबर में ही देना है। तो एक लाइन में लिखना था, शिक्षा का सामान्य अर्थ होता है कि जो भी समाज के तौर तरीके हैं, है ना, या फिर मानसिक रूप से और बौद्धिक रूप से, ठीक है, शारीरिक रूप से सब कुछ आ जाता है। सुदृढ़ खुद को बनाने में, है ना, कहीं ना कहीं हम अपने लक्ष्यों को इससे प्राप्त करते हैं। समाज में किससे कैसे बात करनी है, कहीं ना कहीं हम शिक्षा के थ्रू ही ये सीखते हैं, वो चाहे राजनीतिक हो, सांस्कृतिक हो या फिर सामाजिक हो, सब कुछ शिक्षा के अकॉर्डिंग होता है। बस लिखना था। नेक्स्ट है, औपचारिक शिक्षा की कोई एक विशेषता बताइए। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने जैसे कि अगर आप यहाँ ये समझ गए हैं कि औपचारिक शिक्षा क्या है, यानी कि औपचारिक किसे कहते हैं, तो जो नियमित रूप से हो, नियमित कोई छात्र पढ़ने जा रहा है, संस्थान में पढ़ रहा है, आ रहा है, उसको जाना है, आना है, पढ़ना है, उसी प्रकार एक शिक्षक के थ्रू, है ना, शिक्षक द्वारा भी उस आए हुए बालक को पढ़ाना, क्योंकि ये नियमित हो रहा है, एक शेड्यूल तैयार हो गया है, है ना, तो ये आपका औपचारिक शिक्षा आ जाता है। शिक्षा के प्रभावी कारकों, तो फ्रेंड्स शिक्षा के प्रभावी कारक के नाम बताइए, तो आप सिंपल कह सकते हैं धार्मिक कारक, दार्शनिक कारक, समाजशास्त्रीय कारक, आर्थिक कारक, है ना, नैतिक कारक, ये सब क्या है, ये शिक्षा के प्रभावी कारक हैं। बहुत सारे हैं, बस दो तीन लिख देना था, बहुत है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर अट्ठाईस, जनसंचार के चार साधनों का नाम लिखिए। जनसंचार यानी कि जन संचार, सॉरी, तो फ्रेंड्स चार साधन आपसे बोला गया, बस सिंपल। अभी हम ये सब कर रहे हैं, ये क्या है, ये जनसंचार मतलब जनसंचार ही है।
हम लोग जो है कनेक्टेड हैं किस जनसंचार के माध्यम से, एक संचार के माध्यम से, जैसे आपका टीवी हो गया, रेडियो हो गया, ये सब क्या है, ये सब जो है टेलीफोन हो गया, आपका मोबाइल हो गया, ये सब क्या है, ये सब जनसंचार है, बस इतना लिख देना था। प्रदूषण का अर्थ लिखते हुए इसके प्रकारों का नाम बताइए। अच्छा जी, बस आपको ये लिख देना था कि वायु जल, मतलब इसके प्रकार आपको पता ही है कि air pollution, light pollution, noise pollution, मिट्टी यानी कि सॉइल पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन, ये क्या है, इसके प्रकार है, है ना। पांच प्रकार आप लिख सकते थे, ठीक है। और जिस भी, जो भी गतिविधियाँ होती हैं, जैसे वायु प्रदूषण किससे होता है, मान लीजिए चिमनियों से धुआं निकलता है, उससे वायु प्रदूषण होता है, और कहीं कहीं गड्ढे जम जाते हैं और कहीं ना कहीं उससे हमारे मानवीय जीवन, जीवन पर बहुत ही प्रभाव पड़ता है, गंभीर बीमारियां हमें होती हैं। तो बस प्रदूषण यही लिखना था। नेक्स्ट है, टैगोर का किस धारणा में विश्वास था? तो टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर का, तो फ्रेंड्स आप अगर इनको पढ़ेंगे तो इनका आदर्शवाद और प्रकृतिवाद दोनों में ही इनका विश्वास था, तो आपको दोनों लिख देना था, या फिर अगर आपने एक भी लिखा होगा तो आपको आंसर जो है मतलब आपको नंबर मिलेंगे, आपको परेशान नहीं होना है। नेक्स्ट है, शिक्षा में प्रकृतिवाद के योगदान का मूल्यांकन कीजिए। अब देखिए, शिक्षा में प्रकृतिवाद फ्रेंड्स बहुत ही अहम रोल निभाता है। यह प्रकृतिवाद यानी कि नेचुरली की बात की गई है। अगर मान लीजिए अगर हम किसी समाज में रहते हैं, अगर उसका माहौल सही नहीं होगा, प्रकृतिवाद सही नहीं होगा, तो वो बालक कैसे पढ़ेगा? अब कहीं ना कहीं परिवार का, ठीक है, उसके, उस बालक के परिवार का, उसके माता-पिता का, ठीक है, उसके समाज का, उसके गांव का कहीं ना कहीं उस बालक पर इफेक्ट पड़ता है। तो जब तक पर्यावरणीय जो है विकास सही नहीं रहेगा, प्रकृतिवाद सही नहीं रहेगा, तब तक कहीं ना कहीं हम शिक्षा ग्रहण अच्छे से नहीं कर सकते। या आपको बस आ, क्योंकि ये दो नंबर का क्वेश्चन है तो थोड़ा आपको बस इसका अर्थ पता होना चाहिए, बस आ, उसके बाद से आपको पॉइंट टू पॉइंट करके लिख देना चाहिए, ठीक है। इसमें ज़्यादा आपको नहीं करना था कुछ। उसके बाद से विद्यालय को शिक्षा का प्रभावशाली साधन किस प्रकार बनाया जा सकता है। विद्यालय को शिक्षा, अब इसमें कोई पूछने वाली बात ही नहीं है, इससे आप खुद लिख सकते थे, है ना, कि विद्यालय को शिक्षा का प्रभावशाली, क्योंकि विद्यालय में एक शेड्यूल होता है, एक पाठ्यक्रम होता है जिसके अकॉर्डिंग हमें प्रिपेयर किया जाता है, है ना, और हम पे जो भी उद्देश्य है, जो भी नियम है, उनके अकॉर्डिंग हमें उस पर चलने को कहा जाता है। जलवायु परिवर्तन फ्रेंड्स ये सिंपल है, आप लिख सकते थे। शिक्षा में जनसंचार यानी कि शिक्षा में जो भी अभी ऑनलाइन के माध्यम से जो भी डिजिटल इंडिया आप देख रहे होंगे, तो यही पूछ रहा है शिक्षा में। शिक्षा में बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि आजकल आप देख रहे होंगे आ, आपकी क्लासेस जो है ऑनलाइन हो रही है, वो चाहे आप संस्थान में भी जा रहे हो तो एक पर्दे पर पूरा ऑनलाइन के माध्यम से सारी प्रक्रियाएँ हो रही है और बहुत ही ईजिली हम पढ़ पा रहे हैं आजकल, है ना। जैसे कि अभी जो भी आपके मतलब कहीं कहीं आपको दूर ट्यूशन करने के लिए जाना पड़ता था, लेकिन अभी क्या है, ये सुविधाएँ जनसंचार के कारण आपके पास फ़ोन होने के कारण आप घर बैठे ही फ्री में जो है क्लासेस अटेंड कर सकते हैं, अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो बस यही सब लिखना था, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को, क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन है और बस देखिए जो भी आपको बताया गया है सब शिक्षा से रिलेटेड ही पूछा गया है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे सारे क्वेश्चन का आंसर अगर आप बहुत थोड़ा थोड़ा पढ़े होंगे तब भी दे सकते हैं। अब देखिए प्रकृतिवाद में पाठ्यक्रम किस प्रकार का होना चाहिए, है ना, शिक्षा में प्रभावीकरण के रूप क्या हैं, जल संरक्षण क्यों आवश्यक है, मॉन्टेसरी पद्धति बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपसे भी वो बार बार पढ़ाया भी गया है इस बात को। औपचारिक तथा अनौपचारिक शिक्षा में क्या अंतर है, आपको बहुत बार अभी इसी वीडियो में बता दिया गया है। सम-, सामाजिक एवं सांप्रदायिक सौहार्द क्यों आवश्यक है। तो ये जो भी सारे प्रश्न हैं फ्रेंड्स, इनके आंसर आप सिंपल दे सकते हैं, क्योंकि अगर हम और इसको, अ, मतलब एक्सप्लेन करेंगे तो वीडियो बहुत ही लंबा होगा। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और कोई भी डाउट हो रहा है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिएगा, आपको रिप्लाई ज़रूर दिया जाएगा। और जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट पेपर के एनालिसिस में। अभी के लिए फ्रेंड्स इतना ही। जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं उनको शेयर ज़रूर करिएगा और लाइक करके जाइएगा। Thanks for watching.